आजेहिन, आज मैं आपको मच्छल के इलाके में हुए कल रात को LC पे जो दो अप्रिशन हुएं उनके बारे में ब्रीपर हुआ। हमें पिछले कई दिनों से खबर आ रही थी कि इस इलाके में आतंगवादी, लाइन आफ कंट्रोल के पार से इन्फिल्ट्रिशन करने की कोशिश करेंगे। कल यानि 28 तारीक को हमारी इंटेजिंसन से खबर दी कि यहां इन्फिल्ट्रिशन तंधार और मच्छल के इलाके से होगा। इसी खबर की पुष्टी जम्मु एन कश्मीर पुलिस द्वारा की गई। या खबर की पुष्टी होने के बाद इंडिन आर्मी, जम्मु एन कश्मीर पुलिस और B.S.F. ने विलकर के जो दुश्मन के टेरिस्ट के आने वाले इन इलाकों में रास्ते हैं उन रास्तों पे एंबुश लगाया। रात को तक्रिबन आठ बजे मच्छल के इलाके में इन फिल्ट्रेशन की कोशिश करते होई टेरिस्ट और हमारी एंबुश पार्टी की बीच में मुढदेट शुरू हो गई। यहां मुढदेट चली रही थी कि रात को नौ बजे तंधार के इलाके म मुढदेट शुरू हो गई। इन दोनों ऑपरेशन के दोरान मच्छल में दो आतंगवादी और तंधार में एक आतंगवादी मारा गया। इसके लावा यहां भी खबर है कि तंधार में एक आतंगवादी इस ऑपरेशन में बुरी तना घायल हुआ है। इन ऑपरेशन्स जो कि दुर्गम इलाके में हुए हैं और खराब मौसम में हुए हैं इसमें इस सफलता के लिए मैं सभी सेक्यूर्टी फोर्चेस को बजाए देता हूँ। और मैं वरोसरी लाता हूँ कि सभी security forces रेन के में शान्ती को भाल रखने के लिए अततपर हैं. Thank you.